तो guys welcome back again to the new video. And almost मैंने वीडियो बना रखा है इस टॉपिक के ऊपर बहुत पहले भी, एंड दो एमुलेटर को कवर कवर किया है मैंने, जो कि थे एल डी प्लेयर और एक I think so memo player था। तो दोनों लो एंड डिवाइस के लिए थे एंड वो वर्किंग ट्रिक्स है। काफ़ी कमेंट्स मेरे को आए एंड मेरे को पता चला। तो भाई ये तो बात हो गई लो एंड डिवाइस की, लेकिन एक बढ़िया सा डिवाइस जिसके पास थोड़ा सा बढ़िया डिवाइस है, कैपेबल डिवाइस है एंड थोड़ा बहुत अच्छा डिवाइस है, लाइक ये जनरेशन का जो अभी जनरेशन चल रहा है या फिर नेक्स्ट जनरेशन का डिवाइस उसके पास है। जैसे कि आ, मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। तो मेरे पास राइजन फाइव है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मैं ये उसके बारे में बता रहा हूँ कि राइजन थ्री के ऊपर वाले प्रोसेसर या फिर अगर इंटेल यूज़ करते हो तो Intel i three, i seven ऐसे ऐसे प्रोसेसर जिसके पास है एंड इंटरनल ग्राफिक्स कार्ड के साथ उनका प्रोसेसर काम करता है। इंटेल में तो यार ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, बट राइजन की जहाँ तक मैं बात करूँ तो राइजन में हमको ज़रूरत जिस चीज़ की पड़ती है वो इंटरनल मिल जाता है कभी कभार, कभी कभार क्या यार ऑलमोस्ट मिलता ही है, इंटरनल वेगा ग्राफिक्स आता है, ठीक है। तो मैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ। एंड ये एमुलेटर जो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ इसका नाम है ब्लूस्टैक्स। एंड आपने जितने भी वीडियोस देखे होंगे कि भाई लो एंड डिवाइस में चल जाता है, पर हाँ लो एंड डिवाइस में चलता है पर लैग बहुत देखने को मिलता है इसके अंदर, ठीक है। तो मैं वो नहीं चाहता कि यार मैं आपको सजेस्ट कर दूँ एंड आप यूज़ करो फिर यार आप बोलो कि यार ये गलत चीज़ है। नहीं, ये मैं एमुलेटर जो बता रहा हूँ वो थोड़ा सा हाई एंड डिवाइस के लिए है, लाइक जिसके पास फोर जी बी से ऊपर की रैम है या फिर फोर जी बी रैम है तो ये उसमें भी वर्क करेगा। पर फोर जी बी तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि फोर जी बी में भी लैग करता है। ऑलमोस्ट मैं यूज़ करके देख चुका हूँ, पर्सनली मेरा यूज़ किया हुआ है तो मेरे को पता है, तो मैंने आपको बता दिया। तो फोर जी बी से ऊपर वाले रैम्स एंड थोड़े बहुत अच्छे कॉन्फ़िगरेशन, क्या बोलते हैं उसको, थोड़े बहुत अच्छे स्पेक्स वाले कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, उसके बारे में बता रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम है यार ब्लूस्टैक्स। एंड यार ब्लूस्टैक्स में एक और चीज़ होता है, आपको वर्चुअलाइजेशन ऑन करना पड़ता है। फर्स्ट मैं बता देता हूँ, तो उसके बारे में भी फुल डिटेल दे दूंगा मैं, तो आप बने रहें इस वीडियो के साथ। तो आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र जैसे ही आप यहाँ पे ओपन करोगे, यहाँ पे यहाँ पे आपको टाइप करना है ब्लूस्टैक्स, ठीक है, ब्लूस्टैक्स, ठीक है। तो जैसे ही आप लिखोगे ना तो ये आ जाएगा। तो आप इसमें से किसी पे भी चले जाओ, इसकी ऑफिशियल साइट पे ले जाके आपको ये छोड़ देगा। तो आपको करना क्या है, सिंपली इसके ऑफिशियल साइट से इसको डाउनलोड करना है, ठीक है। Official site BlueStacks official site, ठीक है, और कहीं से मत करना, ब्लूस्टैक्स की ऑफिशियल साइट से ही करना। मेरे पास सिक्सटी फोर बिट्स का मेरा कंप्यूटर है, तो मैं उसके हिसाब से यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लूँगा। एंड इसको एडजस्ट करके, मतलब टोटली डाउनलोड करने के बाद ये तो फिलहाल आपका इंस्टॉलर डाउनलोड होगा, ठीक है, ये जल्द ही डाउनलोड हो जाएगा। फिर इसके बाद जो इंस्टॉलर के ऊपर काम चालू होगा तो वो ऑलमोस्ट आपके छः सौ सात सौ एम बी लेगा, छः सौ साढ़े छः सौ एम बी आसपास लेगा। तो वो पूरा प्रोसेस होगा, एक तरीके से डाउनलोड हो जाएगा। एंड डाउनलोड होने के बाद वो एमुलेटर चालू हो जाएगा, और जो चालू होगा कुछ इस तरीके से दिखेगा आपका एमुलेटर।
तो मैं आपको दिखाई देता हूँ टोटल ओपन करके। तो ये है वो एमुलेटर आपका। जैसे ही एमुलेटर चालू होगा ना, ये किसी इस तरीके से दिखेगा कुछ। तो ये देखिए मेरा गेम है, यानी गेम ये सेंटर है। तो इस गेम सेंटर में आप कुछ भी सर्च कर सकते हो, लाइक आपको free fire खेलना है, pubg खेलना है तो आप इसको चला सकते हो। बट यार आपके पास pubg खेलना है आपको तो ऑलमोस्ट आपको चार जी बी से तो ऊपर ही रैम मांगता है एंड उसके साथ ही साथ इंटरनल ग्राफिक्स होना चाहिए, लाइक राइजन में आते हैं, या फिर आपके पास टू जी बी का ग्राफिक कार्ड होना चाहिए, तब pubg बहुत बढ़िया चलेगा, वरना नहीं चलेगा यार। आप free fire खेलना हो तो यार खेल सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पे free fire लिखो, ठीक है, एंड सर्च कर लो, सिंपली आपको यहाँ पे ही मिल जाएगा यार। देखो यहाँ पे ये रहा, मैंने इसको इंस्टॉल्ड कर लिया तो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। यह है कलर चेंजर, जो कि free fire के कलर को उभार के बाहर लाता है। उसके कलर को और भी मतलब सैचुरेशन जो बढ़ाना होता है वो बढ़ा सकते हैं, बट इसके लिए रूट करना पड़ता है कुछ, बहुत सारे इसके लिए झमेला है। तो उसको करने से बढ़िया मैं आपको पहले एमुलेटर के बारे में समझा दूँ, वो बाद में देखेंगे, किसी और वीडियो में कवर कर लेंगे उसको। अगर आपको जानना होगा तो कमेंट जरूर कर देना कि स्ट्रीम करते समय इसकी इसकी ग्राफिक्स को, लाइक को बड़े बड़े यूट्यूबर्स को आपने देखा होगा कि बहुत सारे कलरफुल ग्राफिक्स में स्ट्रीम करते हैं, तो उसको कैसे करना है, सो वो उसके बारे में भी फुल डिटेल में आपको वीडियो बना दूंगा। अगर चाहिए तो कमेंट जरूर डाल देना, ठीक है। तो ये इंस्टॉल करके आपको free fire में इसमें प्ले करके तक दिखा दूंगा, ठीक है। तो अभी कुछ देर रुक जाओ। आपको करना क्या होगा सिंपली कि जैसे कि ये एमुलेटर है ना आपका, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिख लिख के आएगा बार बार कि ऑन वर्चुअलाइजेशन। तो आपको करना क्या है सिंपली आपको उसके लिए सीधा अपने कंप्यूटर को देना है रीस्टार्ट, एंड रीस्टार्ट देने के बाद जैसे ही वापस रीस्टार्ट होता हो तो मेरे में एफ टू प्रेस करने से वो ऑप्शन खुलता है, जिसको हम बोलते हैं अलग से एक ऑप्शंस, बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं जिसमें परफॉर्मेंस होता है एंड आपके इंटरनल, मतलब वो बाय डिफ़ॉल्ट पहले से वर्चुअलाइजेशन जो होता है ना वो बाय डिफ़ॉल्ट बंद होता है एंड उसको हमको इनेबल करना पड़ता है, ठीक है। तो हमको एफ टू प्रेस करना है, फिर एक कॉलम खुल के आएगा, उसके अंदर से हमको परफॉर्मेंस में जाना है और वहाँ से जाने के बाद वर्चुअलाइजेशन वो ऑन कर देना है। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप जाके गूगल पे लिख सकते हो कि how to on virtualisation, ठीक है। तो आपको उसमें मिल जाएगा टोटली, वहाँ से जाओ, वर्चुअलाइजेशन वही होता है, वर्चुअलाइजेशन, यस वर्चुअलाइजेशन। तो उसको आपको वीडियो मिल जाएगी, बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, तो उसमें से किसी एक को अप्लाई कर लो और उसके हिसाब से देख लो, तो आपको इजीली आपका ओपन हो जाएगा। Then आपका ये एमुलेटर कोई दिक्कत नहीं करेगा। सेटिंग्स के बारे में जान लेते हैं। तो सेटिंग्स आपका क्या करना है, तो सेटिंग्स में जाना है आपको, सिंपली मैं दिखा देता हूँ। तो आपके पास रैम कितना है उसके हिसाब से सेटिंग्स करना है, ठीक है। मेरा ये अपना सेटिंग है क्योंकि मेरे में एट जी बी रैम है, तो मैं यूज़ करता हूँ one two eighty seven twenty के आसपास, ठीक है। बट अगर आपके पास चार जी बी का रैम है एंड आप तो भी इसको यूज़ करना चाह रहे हो तो भैया मैं सच बताऊँ तो ये नाइन सिक्सटी या फाइव फोर्टी के आसपास रख लेना। मैं बोलूँ कि चार जी बी में तो आप चलाओ ही मत, चार जी बी से ऊपर रैम है आपके पास लाइक आठ जी बी रैम है तो आप ये सेटिंग्स यूज़ कर सकते हो। चार जी बी वालों के लिए भी इसमें सेटिंग्स मैं बता दूंगा, अगर आपके पास है तो ये ये यूज़ कर लो। डी पी आई को कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, अब सीधा इंजन में आना है, ठीक है। तो इंजन में क्या है कि बहुत सारे उसमें होते हैं ना कि आप परफॉर्मेंस के ऊपर करते हो तो आपका लैग देखने को मिल जाता है, बट इसमें परफॉर्मेंस के ऊपर ही रखना है। ये दोनों डिफ़ॉल्ट में चलते हैं, मतलब आपको परफॉर्मेंस के ऊपर रखना है। इसमें काफ़ी बढ़िया आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा। कभी भी एडवांस मोड नहीं लेना है, ये बहुत बड़े मतलब हाई लेवल की बात हो जाती है। एंड अभी बात करते हैं ग्राफिक रेंडर की, तो इसमें क्या करना है आपको डायरेक्ट एक्स और ओपन जी एल आएगा, ठीक है। तो कितने में होता है कि ओपन जी एल जो सर्वर होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है, बट इसके अंदर कुछ उल्टा ही है। ब्लूस्टैक्स के अंदर आपको डायरेक्ट या फिर इन दोनों में से कोई एक को चूज़ करके देखना होगा। वो आपको देखना है कि कौन सा आपको बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है, तो उसके हिसाब से देखना पड़ेगा आपको। आप दोनों को एक बार ट्राई कर लेना। मैं आपको जहाँ तक एडवाइस दूँ, जी पी यू सेटिंग्स को कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, ठीक है। ये आपका हो गया। अब आप बात आती है परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस के ऊपर आपके पास कोर कितना है। लाइक मेरे पास राइजन का है तो मेरे में कितना फोर कोर है, तो फोर कोर का सी पी यू है मेरा। तो आपके सी पी यू कितने कोर का है, अगर आपका फोर कोर का है तो टू कोर रख लो, अगर आपका थ्री कोर का है तो आप उसको वन कोर रख लो, तो इस तरीके से। और रैम आपके पास कितना है, तो मेरे पास आठ जी बी है तो भी मैं टू जी बी करके यूज़ करता हूँ। अगर आपके पास भी आठ जी बी है तो आप टू जी बी करके यूज़ कर सकते हो, चार जी बी है तो आपको फिर भी टू जी बी ही रखना है, इससे ज़्यादा कुछ करना नहीं है। Frame rate sixty F P S continuously रखने देना है, ठीक है। बाकी और इन सब चीज़ों का हमको कोई छेड़छाड़ नहीं करना, आपको सिंपली अपना एमुलेटर को रीस्टार्ट करना है। आप जैसे ही रीस्टार्ट करते हो अपने एमुलेटर को तो आपका एमुलेटर चालू हो जाएगा एंड उसको आपको free fire को डाउनलोड कर लेना है एंड सिंपली इस तरीके से प्ले कर लेना है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसके अंदर गेम्स की जो एक्सपीरियंस मिलता है वो क्या मिलता है। तो ये मैं दिखा रहा हूँ एज अ मतलब एट जी बी वालों के लिए दिखा रहा हूँ कि एट जी बी की रैम है तब आपको थोड़ी भी दिक्कत नहीं आएगी। चार जी बी का रैम है जिसमें उसमें यार लैगिंग इश्यू आएंगे, ठीक है। तो लैगिंग इश्यू का मैं कुछ नहीं कर सकता because यार उसकी कोई ऑप्शन नहीं है, सेटिंग्स कुछ नहीं है ऐसा, तो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। क्योंकि मैं तो मैं जहाँ तक तो मैंने बोला है कि यार चार जी बी में तो यूज़ ही मत करना। चार ये हाई एंड पीसी के लिए ही है, थोड़ा सा हाई एंड पीसी है, थोड़ा सा लो एंड पीसी हो तो भी इसमें रन कर जाएगा। चलिए इसको आपको इजी टू मैं प्ले करके दिखा देता हूँ, एक दो गेम खेल के ही दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो अभी फटाफट से हम इसके अंदर आ गए और ये क्या कैरेक्टर कैसे चेंज हो गया भाई, I think so game किसने खेला है अभी, चलो कोई बात नहीं, मेरी आईडी मेरे पास नहीं रहती ना पर्सनली है। मैं आपको यार क्लास स्क्वाड में ही जाके दिखा देता हूँ, ठीक है ठीक है। सीधा ये परफॉर्मेंस देख सकते हो आप यार, देखो थोड़ा भी लैग देखने को नहीं मिलेगा।
Chegou a hora, solta o som.
आपके पास थोड़ा सा अच्छा पीसी है तो उसमें आपके पीसी के हिसाब से ही बता रहा हूँ मैं, आपके पीसी में थोड़ा भी लैग देखने को मिलेगा। मेरे पास लो एंड, अगर आपका लो एंड डिवाइस है ना यार तो जाके एक बार चेकआउट मारो, लो एंड डिवाइस के लिए भी वीडियो बना रखी है मैंने।
आप देख सकते हो कि थोड़ा सा भी रेंडर नहीं हो रहा है, मेरा लैग तो नहीं कर रहा है बिल्कुल यार। परफॉर्मेंस काफ़ी मक्खन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। ग्राफिक्स वाफिक्स की बात करें तो वो भी ओपी देखने को मिल रही है यहाँ पे। ओके then आपको मैं दिखाई देता हूँ थोड़ा बहुत खेल के। मैं सच बताऊँ तो मैं live stream करता हूँ, तो आप मेरी live stream भी जाके देख सकते हो एक बार। मेरे को थोड़ा सा भी प्रॉब्लम नहीं आता है इन सब चीज़ों में, ठीक है। ओके then ये हो गई बात आपकी। तो चलिए भाई सीधा एग्जिट टू लॉबी करते हैं, एफ इलेवन दबाते हैं एंड uh, वापस से इसको ऐसे करते हैं एंड आ जाते हैं होम में। मैं free fire को बंद कर देता हूँ, ठीक है अभी। तो ये था वीडियो। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो यार प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। एंड अगर आपके काम की ना हो बट यार आपके फ्रेंड की काम को हो तो यार प्लीज़ उनको एक बार शेयर कर देना, क्या मालूम उनको काम आ जाए वीडियो में, काफ़ी कुछ जानकारी मिल जाए उनको जो कि वो खोज रहे हो। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड ऐसे ही कंटेंट्स देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। Take care.